हलो फ्रेंड्स देखिए आज मैं बनाने जा रही हूं दो से चार साल की बच्ची की उनकी फ्रॉक तो यह मैंने उन लिया क्रीम कलर की सितारों वाली उन लिया मैंने आज और यह 11 नंबर की क्रोशियली है तो देखिए हम यहां पर चैन लेंगे चैन बनाएंगे एटीवन चै पूरी है अब यहां पर हम यह तीन चैन छोड़ेंगे एक ली में हम एक फार डवल क्रोशिय यह फिर एक नेक्स में एक बार डवल नेक्स्ट में एक वार डवल क्रोशिय, फिर आगे एक वार डवल क्रोशिय, इसी तरह हमें हर एक चैन में एक वार डवल क्रोशिय बनानी है, ठीक है, अभी मैं बनाके फिर बताती हूं, हालो देखेंगे यह मैंने एक और पूरा पूर अपर दिया है हर एक चैन में एक एक वाल नप्र efter Gusto को झान कि अभर्ण को देखेर में दो वर और बनानी है इन का ओर बनानी है यह चार अब ऑर वखेर में हेला डोसिय double और दो बार दबल क्रोोशए एक चैन में फिर अगले चैन में दो बार नेज्ट में दो बार, इसी तरह हमें, इसी तरह हमें यह प्राउड पूरा करने के बाद, यह जब हमारा फ्रेंट साईड आएगा तो हम एक और वर लिये है इसको हम ऐसे फ्रेंट साइड से लेंगे इस तरह से यह बनेएगी इसको इस में बनेंगे यहां तक मैंने नापको बताया थैसे इस तरह से फ toujours बने करने के यहां तक बताया था कि दो डबल क्रोशिय यह यह तरह से देखें अब अब एक साइट से इस तरह से दिखेंगी अब दो डवल क्रोशिया एक चैन और फिर दो डवल क्रोशिया ले रखी ये देखिए इस तरह से ये एक और ये दो ठीक है ये भी मैंने पांस राउंड लिये हैं एक दो तीन चार पांच ठीक है ये तो हमारी इसी तरह से लेगी चैन फ्रंट साइड से हमें फ्रंट साइड से ही तरह से लिनी जित्क है का विश्चकर खाहर करें ही में सबस्टेजियən ही 6 मैं जिसलिए जिए जूंदी यह धसलिए कि वाली और यह भी मैं एक झाली ही 10 दूब तो इस तरह से यह 13 राउंड कंप्लीट हो गया है उसके बाद मैं यहां पर जॉंट करिए 12 राउंड कंप्लीट करने के बाद में मैंने यह बाजू बनाई है यह देखिए इसमें 8 यह डिजाइन शूड़ी है 36 है 36 यह मेरी तो इसमें हर एक जो भी चैन में मैंने मैंने एक एक बार कंप्लीट कर लिए 4 backyard अब यह चोली कम्प्लीट हो गया है अब जआगे मैं गेर बनाऊंगी तो यहां पर मुझे तरह सो लेंगे दिखिए तीन चैन. लेंगे, एक, दो, तीन त्यक्क, और इसी में चैन में एक बार-डब्ल क्रोशिया बनाने थिकिंगे, यह होगी दो, दो-डब्ल डब्ल क्रोशिया होगी, जितना आपको घ्र चाहिए आप अस हिसाप से अगर आपको ज्यादा घ्र चाहिए तो आप हर दो राउंड के बाद में बढ़ा सकते हैं डबल कुल जाभी यह इस मैंने फरेट के लिए हर एक चैन में दो वार दो डॉपल कुल लेज़ा एक चैन में एक बार लेनी है और एक में दो बार रांड बनाना है angi आपको अपने वक्षे और बन के ही से ही इसाव से इसे पार आने इंगम का ए रखेंए लजो बन रहे थे असका यह बन चुका और पूरी बन गई है इस तरह से पूरा घेर इतना है इसमें यहां पर रियान बनाओंगी तोस के लिए हमें यहां पर चैन बनानी होंगी यहां से शुरू करूंगी इसमें देखिए यह जो है कि इसके अंदर ऐसे डालके यह बनाएंगी चैन दस चैन बढ़ानी है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस और यह देखिए कि मैंने यहां पर जोंट किया है दागा यह देखिए यहां पर तो मुझे यह च्छे टवल क्रोशिया छोटनी होंगी बीच में एक एक दो तीन चार पांच छेए च्छे ठीए चैन धोड़े और इसमें यहां से इधर यह यहां पर जोंट करनी है कि और इस तरह इस तरह आ यहां पर दस है यह दोड़नीए फिर श्क्रोशिय स्थे और यह हमें गेंग का लिम है ख जोड़नी है है यह दीखिए इसे तरह से यहां पर जोईट करेंगे निए इसी तरह से यह दस चेन लेने के बाद इसी तरह में पूरा राउंट करके अब यहां पर बताथे तो देखिए कि ये रावंड पूरा हो गया यह दस चैन और 6 डबल क्रोशियर सोड लेभाद हम यहां पर जोईंट करके सारे जब आन से कर लिए कर लिए पूरा घेर बनादी गया देखिए इस तरह आसे चार तरफ ऐसे ठीक है यहां पर पूरा हो गया है मैं इसमें डिजाइन बनाऊंगे इस तरह से देखिए यह लंबा धागा खीशने के बाद ऐसे कि दो कि तीन कि चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा एरा चोड़ा पंद्रा शूला सब्सक्राइब अठारा उननीस अब बीस इस बाइस त्रेश चोविस यह चोविस वार हमें इसमें बनाना है यह इतने लंबी-लंबी तादी करके यह पफ जैसा बनाना है ठीक है अब इसमें हमें इधर से किनारी बनानी है साथी साथी बनानी होती है इस तरह से इसमें दो तो करके निकाल ले होंगे इस तरह से तरह से लेकर फिर दो लेंगे और ये इसके साथ यह से निकाल देंगे ठीक है फिर दो लेंगे इस से इस तरह से निकाल किसको फिर दो लेंगे इस तरह से निकाल देंगे इसी तरह से इसको निकाल लेंगे ज्यादा कठी नहीं है आसान है फुरा डिला धागा ले लेके इसे निकालते जाएं इस तरह से इसी तरह से हमें यह दो दो करके सारे निकाल लें यहां तक जब हमारे पूरे हो जाएंगे जब फिर हमें अगली वाले इसमें भी इसी तरह से यह लंबे लंबे दागे लेके करना है ठीक है यह देखे यह कुछ इस तरह से दिखेगी डिजैन ऐसे मैंने यह चार बनाई है चार डिजैन बना दिया है उसमें इस तरह से इसे अच्छी लगती है लेहर जैसी तो यह मैंने जो लिया है यह चैन लिया है तो इसको हमें आगे भी बना रहे है यह एक लाइन छोड जबताझयाने में बाताराई को नगी आपको दिखाऊंगी जाएगा फिरया दिखाऊंगी debat अब देखें यह इस तरह से बनने के बाद यह इस तरह से दिखेंगी डिजाइन अब यह डिजाइन मेरी पूरी नहीं हुए है अब यह तीन बागी है यह चार बन गई है इस तरह से दिखेंगी देखें पूरे में जब बन जाएगी तब आपको फिर दिखांगी पूरा बना इस तरह से दिखेगी यह देखिए मैंने इस तरह से बॉर्डर बनाया है यह पत्तियों जैसा दिखेगा इंचे और इसमें यहां पर यह दोरी भी लगा दी है बटन भी लगा दिये है इस तरह से आप अगर डोरी बना चाहिए यहां पर दोरी भी बना सकते हो और मैंने तो ब